इंडिये रिवल्वर आती है 12 रुपी कि इसके दाथ एक टरफल पावर का साउंड कॉक का बॉक्स मिलता है और एक कवर मिलता है अच्छा इसको पीछे थे खीचेंगे खीचने के बाद यहां से आगे से कौक लगेगा तो यह फायर होगी बहुत चोड़ते वो भी अभी हम कर करके दिखा देंगे आपको तो गाई आपको सभी घंड का साउंड दिखाएंगे पाय करके जी तो यह बारस वेपे किया है हम मैटल की होती है पुर जी यह होती है सेविन शोट रिवल्वर यह तरीके खुलती है यहां पर बिंदी वाले पटाके लगते इसके अंदर सेवि मिलेगी एक कवर और एक बॉक्स कपल पावर सौन को तो पचाथ ग्राम एक्सपोस का वेक्ट होदा है से हवी में भी मिल जाएगे आपको अगर आपको है यह ज्यादा भाई लेन यह यह थोड़ा लाइट वेट में होती है यह तीन सो ग्राम होती है करीब अच्छा मैटल क अच्छा में जाएगा इनके साथ मिलता है अच्छा यह जो नॉर्मल नहीं के साथ मिलेंगे कदर मिल जाएंगे अलग तो अब कोन सी गन दिखा रहे हों काईस अब हम आपको दिखाने वाले बहुत कोती है अबेसिंग पिशल्स जो की स्पोर्ट से काफी अच्छी एयर पिशल्स है पहले जो आपने निखाएती वो होती साउंड पिश्टल जी अच्छा उनकी शेप होती सोड़े ओजियन की तरह उसमें खाली साउंड कोग चलता है इसके अंदर हम पैलेट भी यूज कर सक होते हैं हमारा मोस्ट जुमांडिंग प्रोजेक्ट यह है तहल का एयर पिश्टल इसका नामें च्छोटा साइज है बिजाइन भी काफी अच्छा है और इससे करके जबनी फैक तो तूटे का बना हुआ है देखिए पर दम उचाई से फैकते हम देखो पूरा लोह का बना ह जाए फच्क्रास एर पिस्टल है फुल मेटल है मात्र दो जारुए में मात्र दो जारुपर कोई जाजा कोशनियस की रिमिटेर कोश्ट है और लोड भी तेखिए बहुत इसली होता है यह देखो दुआ भी देखिए बहुत जाब अदस्त त्या क्या आता है तक साथ ही іरनी है तो warzी दिखा अब आगे से चुनiert बालें फिर आगे से सउन कोशन लगेगा पिर यह धिट करेगा तो इस से बंदर बंदर भागह जाएगा अब इसे ब्गर अपने घर पर सकते हुआ संथा इस अधा कंट पिर आती एक रिए शूटिंग के लिः य enormous करते ने साथ तरिशतback काई पूरा फे गन से देया के लोड़ हो गया इसको निकाल देंगा अब अच्छा सांड वरकोन की जैजितने होती है 10 15 मीटर होतीए 20 फैसरे नहीं डस直接 होती है। पावा लगाने परती है वेल में भी काफी जान लगानी परती तो सब के अंदर ख अंडा लगता है जी सब में Onun को लग जाएगा जाएगा इसके बारे मतं Kayla यह से मिझाय गृपिंक अग्रीलख कर लिए अच्छा यशा यह भी संब में यह नSu वोच है कि इसको देख इसको देखिये को थो है इसके लिए भी लोडराना आथा है कंप भूच फोर तर लिए लेना रूइस वहुझे है एंस कि रचे ज कम दोझ इसकी एक्रच जायगा रहीज फेटे टैन को चाही है इसका पच्छिश पूचिनेग को छोप शेप में और यह थोड़े फेंसी शेप में जैसा आप अपने घर में ऑफिस में लगा सकते इनको यह थोड़ा फाइबर होता है हलका हुथ मैटल होता है इसके अंदर काफी हच्छ होता है मुवीज और एड़म सॉंग्स में जाए तर यूज यह देखा भी होगा यह देख य में है ब्लेक काई मैट ब्लेक काई सिल्वर में इसको इस तरह के से पीछे करेंगे तो पीछ होगे आगे हो जाता है यह देखाने वाले है ताइटन की आपको एर गंज चो कि इंडिया की सबसे बेस्ट एर राइफल साती है काफी सालों चलाए जाओ कोई दिक्कत निया तो दोगा यहां पर आपको देख को सिंगल मिल जाएगी और स्टील तो कित्व अँपर चारिश हो जाती है है था रह Κा नाव है तो कि अछू की प्रेश वी काफिया था बीस-पच्चीश मीटर कि एसकी रेंज दो चला कर दिखाए हम यह इना सांड को क्या रहा जाई है क्या क पहले दलते हैं मिसके अंदर और यह आता है टृपल फावर का साउंड को दोनों चीज हम इसके साथ देंगे और इसकी कि इसकी मिल जाए गया इसकी वह बड़ थोड़ा शोट इसका थोड़ा लॉंग बट का दिया यह जैसे गुब बार भार फोड़ते हैं मेलों में घर में के लिए तो काफी अच्छा आइटम है इसमें इसमें कलर ब्लैक ब्राउन वुड़न यहां पर आद देखाए थी उसमें भी आपको कई सारे मिल जाएगे इनके जो बट होते हैं यह पकड़ने वाले हैंडल यह सब वुड़न में होते हैं बाग की सब मैटल होता है ठीक है तो इसके बाद कौन सी यह आईगी फिर टाइटन की होकी मोडल की काफी अमेजिंग होती है बारा बोर के उसी की तरह लगके आप देखिए देखिए इस टाइल में काफी अच्छी होती है लोड करने का तरीका यहां रखो आप इसको यहां चलका था हाथ मारो ठीक है अभी इसके नाम लिखा इस पर तो मतलब किसी को विदाओ नेम चाहिए तो वह इस पर आदो कलर कला लिजा आप कोई करने को इस्यू नहीं हो जाएगा हां फिर आती है के डवल बैरल में यह देखो कर डबल में मिल जाएगी हां पर इसमें चलेगा एक ही बैल पर यह दूसरा बै इस पर नाम लिखा हुआ है यह इस पर इस पर लगा हुआ है आप इसको रिमूवल हटा सकते हैं जी जी और एक मॉडल इसमें है जिसमें हमने फोड़ा मैगजिन अफडेशन करा है आपको दिखाता हूँ यह खाली हम ओडर पर रेडि करते हैं जो मुवी वगेरा में होता ह है इसका मॉडर पर त्यार करवाते हैं इससे लुकिंग जो है काफी अच्छी आयती गन की देखिया बहुत ही सांदाल लुकु आती गन की तो क्या प्राइज है इसका गन का प्राइस साड़े साथ या रुपए है मैगजिन की कोस्ट अलग आती है वह हम आपको बता देंग इनका होता है कम से कम 3-4 किलो वजन होता है जो आपने पहले दिखाए थे होकी गन इनका वेट कितना था इनका इसी होता है 3-3 किलो को से बार मताई है यह है टाइटन का मोडल 35 35 जी और आप इसको खेतों में यूज कर सकते हैं जानवर को बगाने के लिए घर में रख सकते ह है और इसको यहां पर रखके इस तरीके से लोड रहता है काफी ज्यादा हाल नहीं होता कुछ नहीं होता और देखिए साउंड की बात की चाफी अच्छा साउंड आएगा इसका भी देखिए बहुत ही जब अधा साउंड आता है तो काई सार भायल कमेंट आते है जैसे कि पूलिस वालोंसे कोई दिक्कत नहीं आप टुमाल करें गे तो आपकी दिक्कत है आप इसका घलत उस बिल्कुल ना करें जो घुटिंग मैं उसक्ते हैं श्मेस करें जी फिर के मोग डाला था टाइटन का फाइबर बट में जैसे सब लगडी में हैं यह आता फाइबर में यह यह काफी अच्छा फुल ब्लैक में काफी अच्छा लुगिंग आता है इसका भी बहुत ही प्यारा पीस आता है यह और रीजने बलेटों पर इंडिया में अभी तक तो आपको विदाओट में जयारे जाता है इसको ब्लाइब करते हम लोग कि आधा धें देते क्योंकि जब तक बट नी अच्छा लएगा तो गन अच्छी कर लगी यह एऑ लोट अच्छी लेकि काफी अच्छा साउंड है तो गाइस यह है टाइटन का डवल बेरल मोडल जिसका हम आपको अभी ट्रबल पावर साउंड को के साथ दिखा रहे हैं देखिए इसको लोड किस तरह कंदा देखिए इस तरह के लें नीचे सीधा लोड अब इसमें हम डालेंगे यह 0.177 केलिवर का पैलेट यहां से हमने पैलेट डाला ठीक है उपर किया यह कुछ ट्रबल पावर साउंड कोक है आप देख सकते हैं इसको हम धूप में शुका चुके हैं अच्छे से अब इसका हम आपको फायर टेस बहुती अमेजिंग आने वाला यह देखिए इसको हम ने इस ते किस ल